नमस्कार, जर्मन सीखिए हिंदी में के नेक्स्ट पार्ट में आपका स्वागत है आज हम सीखने वाले हैं जर्मन केसिस पार्ट त्री और उसमें हम सबसे इंपोर्टन जो चीज सीखने वाले हैं वो है प्रेपोजिशन्स prepositions prepositions मतलब क्या कि जो हिंदी में हम बोलते हैं केदार के निकट केदार के साथ केदार के सिवाए ये जो सारे हैं वो prepositions हैं और किसी भी भाशा में वो बहुत important होते हैं इन फैक्ट जो सर्वनाम और जो क्रियाएं होती हैं उतने ही important होते हैं तो पिर आप पूछोगे हम ये इतने late क्यों सीख रहे हैं 12-13 एपिसोड के बाद क्यों सीख रहे हैं तो उसका भी एक reason है मित्रो कि ये जो prepositions हैं जर्मन में उनके खुद के cases होते हैं और मुझे आपको ऐसे नहीं था कि अभी के लिए आप ये समझ लो बाद में हम ये समझते हैं मुझे आपको वो correct by construction सिखाना था इसलिए हम prepositions अभी सीख रहें तो अभी next 15 minute में हम important 20-22 जर्मन prepositions सीखने वाले हैं और उनके cases भी क्या हैं ये भी सीखने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले थोड़ सा revision करते हैं हमने देखा कि जर्मन में हर निर्जी वस्तु का भी gender होता है और उसके हिसाब से हमने देरदीदास का table देखा आइन आइन का भी table देखा और उसके माइन माइन भी करना सीखा उसमें हम एक चीज़ देखी थी दोस्तों हमने की with with मतलब bit ये रखूंगा तो सोदर कि आपको एक constant रहे तो पहले क्या होगा हम देखते हैं I play with my father I play with my father इसमें पिर से क्या करेंगे हम देखो याद है अगर आपको तो my को underline करेंगे और से replace करेंगे और with है इसलिए डाटिव father है इसलिए male I name इसलिए होगा इश्पीलो मिट माइन फाटर क्लियर है सबको इश्पीलो मिट माइन फाटर अगर ये क्लियर है तो बाखी का एकदम सिंपल है जैसे कि मिट एक डाटिव प्रेपोजिशन था वैसे हम और थोड़े आटिव प्रेपोजिशन देखते हैं कौन कौन से है देखो पहला है नाक नाक मतलब आफटर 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 I come after my father जू मतलब तू one of the most important ones I go to my father फिर है आउस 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 आउट आउट औफ पिर है बाइ बाइ मतलब आट I work at Seagate okay, then zeit, zeit मतलब since I am living in Munich since two years and last one is phone, phone मतलब of या from तो ये जो सारे हैं ये भी डाटिव है, डाटिव मतलब क्या दो example लेते हैं तो आपको एक दो clear हो जाएगा simple my father ही रखेंगे हम तो पहले देखो I go to my father I go to my father फिर से हम क्या करेंगे माई को अंडरलाइग करेंगे, असे रिपलेस करेंगे, अभी to है, to मतलब जू है, जू है तो क्या है, डाटिव और father क्या है, male डाटिव मेल, I name my name इश्गेह जू my name father, simple है right, similarly I come after my father I come after my father, फिर से अंडरलाइग किसे होगा माई को अंडर से रिपलेस करो after is नाख, नाख भी डाटिव है, डाटिव मेल, I name my name, इश्गोम नाख my name father simple है right, important क्या है आपको जो मिट, फॉन, नाख जू है, वो एक बरूं का अर्थ पता है तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है जैसे मिट डाटिव था, वैसे ये भी डाटिव है डाटिव प्रेपोजिशन्स क्लियर है अब इथोड़े प्रेपोजिशन्स ऐसे हैं जो अकुजटिव भी है मतलब क्या हम देखते हैं वो प्रेपोजिशन्स कौन से हैं वो देखते हैं फ्यूर मतलब फॉर फ्यूर मतलब फॉर ओन मतलब विदाउट अभी याद रखो मिट मतलब भी डाटिव था ओन विदाउट अकुजटिव है क्यों है लेंगवेज है ओके बिस मतलब तिल दुर्ष मतलब थुरू गेगेन मतलब अगेंस्ट उम मतलब विदिन देज उम मतलब रौंड अबउट ओके यह जो प्रेपोजिशन्स हैं वो हैं अकुजटिव इनमें से दो सबसे इंपोर्टन्ट है फ्यूर और ओनर वो हम देखते हैं तो यह फ्यूर ओनर कैसे करेगा उन्दे को हम दो एक्जाम्पल देखते हैं तो आपको एकदम इजी ली पता चल जाएगा तो सबसे पहले माय फादर को नहीं चूड़ना है आई कुक फॉर माय फादर फिर क्या होगा माय को अ किया फ्यूर सिंपल है रैट वैसे ही मैं अपने पिदाजी के सिवा याता हूँ फिर से किसको अंडरलाइन होगा माय को अ किया विदाउट क्या है ओनर है अकुजाटिव इसलिए होगा अकुजाटिव मेल एकदम सिंपल है रैट फिर से आपको क्या याद रखना है यह प्रेपोजिशन याद रखने है और यह अकुजाटिव है जैसे मिट आये तो डी स्लेश करते थे वैसे अगर यह प्रेपोजिशन आए तो अ स्लेश करना है क्लियर है सबको अभी हम third type of preposition सीखते हैं जो बहुत आसान है मतलब preposition खुद बहुत आसान है और यह हम बहुत use करते हैं तो यह मेरे साथ सीखोआ अभी देखो English में अगर आप सिर पे हाथ रखते हो सिर पे हाथ रखते हो या मेज पर पुस्तक रखते हो तो भी उसको on ही बोलते हैं और अगर आप गड़ी या तस्बीर अगर दीवार पे लगाते हो तो उसे भी on बोलते हैं जर्मन में ऐसे नहीं है दोनो on अलग है तो वो कैसे हैं आपको table में तो उसका meaning दिखेगा पर जहां पे मेरे पास ध्यान रखो आपको easy लेखो आप ऐसे ही याद रखोगे ना तो आपको आरजानी से याद रहेगा देखेगो मेरे साथ अन अन देखो मेरा हाथ चेहरे के ऐसे उपर है अन अउफ मतलब verticallyly उपर है अउफ यूबर यूबर मतलब अबो अबो उंटर उंटर मतलब नीचे फोर आगे हिंटर पीछे नेबन नीर स्विशन मतलब दोनों के बीच में मेरा सर जो है दोनों हाथों के बीच में है फिर से देखो आन आप भी करो आन आउफ यूबर उंटर फोर हिंटर नेबन स्विशन और उसके साथ आपको फ्री मिलता है इन इन मतलब इन इंगलिश का इन जर्मन का इन अब ये प्रेपोजिशन सीजी है ना बहुत बार यूज करते हैं दो प्रॉब्लिम इन देट में क्या है थोड़ असा जो लोग यहां पर कन्फ्यूज होते हैं वो है कि ये चेंजिंग प्रेपोजिशन है जिसको वेक्सल प्रेपोजिशन बोलते हैं अब ये चेंजिंग प्रेपोजिशन मतलब क्या ये कभी आकुजाटिव होते हैं कभी डाटिव होते हैं थोड़ा मुश्किल लगाना पर सिंपल है उसकी मैं एक ट्रिक देता हूं तो किसे याद रखना है अगर आप उसी जगा पे हो मलब जो आपका सेंटेंस हो रहा है तो आप उसी जगा पे हो अगर क्वेश्चन है वो वेर तो आप डाटिव हो और अगर आपकी जगा चेंज हो रही है क्वेश्चन है वहीं तो आप अक्वेश्टिव हो यह से थोड़ा वर्ड्स में समझना मुश्किल है इसलिए मैंने एक एक ग्जाम्बल तैयार किया है दो वह आप अगर समझ लो तो मैं तो बीटूब को जाते वक्त तक भी यह एक्जाम्बल लेके रिवर्स इंज तो हम पहले रूल दिखते हैं I eat in the restaurant I eat in the restaurant तो किसको होगा द को underline हो गया अभी in decide नहीं करेगा in decide नहीं करेगा decide क्या करेगा उससे पहले eat अब खा रहे हो एक जगा पर बढ़के खा रहे हो right तो जगा change है नहीं तो हमारे रूल की सबसे क्या होगा डाटिव तो डाटिव नूट्रल क्या होगा देम इसलिए is in them restaurant ओके वैसे ही I go in the restaurant I go in the restaurant इंद को underline करो again in नहीं decide करेगा क्या decide करेगा go अब जा रहे हो ना अंदर जगा change हो रही है आप correct तो उस टेंग क्या होगा accusative इसलिए accusative of neutral दास इश गेह इन दास restaurant इश एस इन देम restaurant क्योंकि मैं एक जगा पे था इश गेह इन दास restaurant accusative होगा क्योंकि मैं जा रहा था यह दो sentences याद रखो और reverse engineering करते जाओ again जैसे मैंने बोला अभी आज पहले दिन सीख रहे हो इसका यह वेक्सर प्रेपोजिशन सीखना इतना जरूरी नहीं है with the time आपको आता जाएगा important है कि आप यह आन आउफ यूबर समझ लो और दूसरी चीज़ कहा है कि यह जो सारे there दी दास होता है या I know किसको लगता है normal nouns को common nouns को जब proper noun होता है तो आप नहीं बोलते I play with the केदार नहीं बोलते रैट वैसे ही I stay near केदार I stay near केदार या फिर I stand near केदार होगा इस टेह नेबन केदार देर उसका डाटी ओपसाटी सोचने की ज़रूरती नहीं है जब आप केदार ओवी यह direct proper nouns यूज़ करोगे तो यह tension है ही नहीं तो important क्या है पहले यह on, off वगेरा समझ लो वेक्सल प्रेपोजिशन के लिए दो sentence याद रखो जैसे जैसे आपका यह जर्मन अच्छा होता जाएगा अपने आप आपको वेक्सल प्रेपोजिशन के concept समझ में आएगी समझें? तो देखो अभी हमने तीन प्रेपोजिशन के टाइप देखे डाटिव प्रेपोजिशन्स, अकुजाटिव प्रेपोजिशन्स और वेक्सल प्रेपोजिशन्स सबसे पहले क्या करो? पहले यह 20-22 प्रेपोजिशन्स जाओ है वो समझ लो एक किताब में लिख लो, उनकी practice करो और फिर उनकी cases क्या है उनके साथ use करो To be honest, इसमें से सबसे ज़्यादा यूज़ वाले होले कौन से है Mid, Zoo, Narc डाटिव में और Fur, Owner, Accusative में ये आप सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाले हो Are, Now, Fewer भी आएंगे पर वो generally, many times they come with proper numbers Clear है? अभी cases complete करने से पहले, मैंने आपको पहले टाइप पार्ट में बताया था Indirect object का Indirect object का भी डाटिव कैसे होता है मैं आपको बताऊंगा और इसके लिए ये sentence आप याद रखना ये sentence अगर आपको समझ लिया तो आपको cases का सार आ गया शांती से sentence देखो My father gives my son my ball My father gives my son my ball My father gives my son my ball करता कौन है? My father है Correct? तो होगे nominative कर्म कौन है? My ball, direct कर्म तो वो होगे accusative और my son, my son क्या है? indirect object है, right? किसको? तो वो होगा dative याद है सबको? तो वैसे ही कैसे कैसे करेंगे हम? My father के लिए क्या होगा? nominative male I am, इसलिए mine ball के लिए accusative male I am, इसलिए mine am और son के लिए dative male इसलिए होगा I am, इसलिए mine am तो sentence क्या होगा? देखो My father give my name zone my name ball ये give क्यूं हुआ? वो छोड़ दो हम थोड़े जब irregular verb सीखेंगे तब सीखेंगे आपके लिए सबसे important sentence याद रखना है ये आ गया तो आपको cases आ गये My father give my name zone my name ball शान्ती से ये अगर चाहिए तो एक बार rewind करके देखिए ये आपको समझ में आया तो cases समझ में आये तो अभी देखो हमने क्या indirect object भी कैसे use करना सीखा है तो last 3 episode में मिलके हमने cases के सारे जो basics हैं वो सारे clear किये है मेरी आप से फिर एक बार request है कि ये तीनों part सब मिला कि I think इलगबग एक गंटे का होगा शान्ती से देख लो अपके cases पूरी थरह से clear हो जाएंगे कोई भी आपको अगर doubts है तो comment box में पूछिए मैं उनके answer देने का प्रहतन करूँगा एकदम quick revision लेते हैं सबसे पहले हमने क्या देखा कि हिंदी की तरह जर्मन में भी अलग-अलग gender है इवन निर्जीव वस्तुओं को भी उसके बाद हमने दैरगिदास का table देखना सीखा फिर हमने आइन का table देखना सीखा उसका use करके मेरा मेरी mind, dine, zine करना सीखा फिर आज हमने देखा कि कुछ-कुछ prepositions हैं जो खुद accusative, dative हो सकते हैं और उसके बाद हमने indirect object का भी डाटिव करना सीखा एकदम short अगर आप करता हो subject हो तो nominative हो अगर आप कर्म हो object हो तो accusative हो या फिर अगर आप furor owner के साथ हो तो भी accusative हो और अगर आप indirect object हो या फिर आप mid, font, zoonak के साथ हो तो आप डाटिव हो ये एक access male female nointrum में एक access आपके cases हो गए मुझे आशा है कि आप सब को ये cases concept समझ में आई होगी हम मिलते हैं next episode में धन्यवाद